अगर आपके पास redmi 13 13c है तो उसके अंदर Notification की setting kaise कर सकते हैं या लॉक स्क्रीन पे Notification हाइड kaise कर सकते हैं, उसको करने के लिए setting पे जाना होता है। नीचे की साइड जाएंगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा Notification एंड कंट्रोल सेंटर, इस पर आपको टैप कर देना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लॉक स्क्रीन, इस पर आपको टैप कर लेना है। तो कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फॉर्मेट, इस पर जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको के सामने तीन ऑप्शन आते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे दिख जाता है शो Notification एंड कंटेक्ट, यानी कि जो भी आपका Notification होगा, कंटेक्ट होगा, वो आपका लोकेशन पे show करेगा। बाकी यहाँ पे जब टैप करते हैं तो Notification बट हाइड कंटेक्ट, यानी कि जो भी आपका नंबर का मैसेज आता है वो आपका हाइड रहेगा, बाकी जो भी Notification आएगा आपका show करेगा। बाकी यहाँ पे जब टैप करते हैं तो आपका कोई भी Notification show नहीं करता, don't show locked screen Notification, ठीक है, जब आप इसको इनेबल कर देते हैं तो इस तरह से आप अपने मैसेज को लॉक स्क्रीन पे हाइड अनहाइड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे आप जाएंगे, बैक करेंगे तो आप मोस्टली जाके सिस्टम से भी कोई किसी भी ऐप का ऐसा Notification ऐसे हाइड कर सकते हो या कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। करने के बाद आपको बैक कर देना है। यहाँ पर आपको दिख जाता है फ्लोटिंग Notification, इसको आपको टैप कर देना है। यहाँ पे आपको दिख जाता है ये वाला टाइमिंग, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है अनलिमिटेड लोकेट या डोंट हाइड, इस पर आपको टैप कर देंगे। इससे क्या होता है, जब भी आपका Notification आता है तो यहाँ पे पॉपअप बन जाता है या फ्लोटिंग विंडो टाइप की बन जाती है। तो आपको कितना टाइम तक रखना है, अगर एक मिनट तक रखना है तो यहाँ से आप एक मिनट तक आपका show करेगा। तो कुछ इस तरह से इसमें कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख जाता है बेडगेस, इस पर आपको टैप कर देना है। पेजेस में करेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा। तो यहाँ पे आपका क्या होता है, कोई भी ऐप अपडेट होता है या कोई Notification आता है तो यहाँ पे आपका डॉट बनना रहता है, या यहाँ पे आपका नंबर show करता है, कोई भी Notification आता है तो कुछ इस तरह से, ठीक है। तो आप किस पे लगाना चाहते हो यहाँ से ऐसे कर लेंगे। बाकी आपको जो ऐसे करना होगा यहाँ से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। बाकी इसकी अलग से डिटेल में वीडियो बना रखी है, तो आई बटन में आपकी इसकी वीडियो मिल जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।